क्या हम हवा को देख सकते हैं? और क्या आपको पता है कि आपका ही ब्रेन आपके ही शरीर से कभी भी गायब हो सकता है? और क्या आपने आज से पहले आइस की सिंगिंग साउंड को सुना है? ऐसे दिमाग को चकरा देने वाले रैंडम एंड interesting facts को जानने के लिए ट्रेमेंडस फैक्ट सीरीज का एपिसोड लास्ट तक जरूर देखिएगा।
Fact number 17.
क्या आपको पता है कि साल 1965 के आसपास अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे ऐसे केसेस आए जिसमें इंसान का अचानक से ही देहांत हो जाया करता था। जब इन तरीके के लोगों पर रिसर्च की गई तो यह पाया गया कि ये सभी लोग सिर्फ इसलिए मरे हैं क्योंकि इनके शरीर के अंदर दिमाग है ही नहीं। मतलब आप समझ रहे हो कि एक इंसान के शरीर के अंदर से अचानक ही दिमाग गायब हो गया और उसका देहांत हो गया। आखिर ये कैसे पॉसिबल है, या यूं कहूं कि ये पॉसिबल है। दरअसल दोस्तों साल 1965 में ऑस्ट्रेलियन साइंटिस्ट के द्वारा एक स्ट्रेंज अमीबा को डिस्कवर किया गया, जिसे मेडिकल लैंग्वेज में नाइग्लेरिया फोलेरी के नाम से जाना जाता है। दरअसल दोस्तों ये एक सिंगल सेल अमीबा होता है और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि इस अमीबा का फेवरेट फूड कुछ और नहीं बल्कि इंसानी ब्रेन होता है। तो अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये अमीबा उन लोगों के ब्रेन में कैसे पहुंच गया? दरअसल दोस्तों इस अमीबा को एक बात जो बहुत ज्यादा डेंजरस बनाती है वो ये है दोस्तों कि ये अमीबा साफ पानी में पनपता है, यानी कि जिस पानी को हम प्योर या फिर फिल्टर्ड वाटर कहते हैं, ये अमीबा उसी पानी में पनपने की टेंडेंसी रखता है। अब जैसे कोई भी इंसान उस पानी से नहाता है या उसको पीता है तो उस सिचुएशन में ये अमीबा उसके शरीर के अंदर जाकर उसके ब्रेन तक पहुंच जाता है और मात्र सात दिन के अंदर ही ये उस इंसान के ब्रेन को खाकर उसका खेल खत्म कर देता है।
Fact number 16.
दोस्तों इस सीरीज में मैंने आपको बहुत सारी ऐसी बाइक्स दिखाई हैं जिनको मॉडिफाई करके या तो किसी सुपर बाइक में कन्वर्ट कर दिया गया या कुछ ऐसी स्पेसिफिक यूनिक बाइक में कन्वर्ट कर दिया गया जिसको देखकर ये पूरी दुनिया दंग रह गई। लेकिन आज दोस्तों इन सारी चीजों से अलग हटकर आज मैं आपको एक ऐसी बाइक दिखाने वाला हूं जिसको मॉडिफाई करके एक हवा से चलने वाली बाइक में कन्वर्ट किया गया है। दरअसल दोस्तों ये कारनामा करके दिखाया है एक डच राइडर रेने वैन ट्यूली ने। दरअसल दोस्तों एक बार उन्होंने एक स्टीम इंजन को देखा और उस इंजन को देखकर उनको ये आइडिया आया कि अगर इसी सिद्धांत को यूज करते हुए एक छोटे इंजन को बनाया जाए तो वो अपनी बाइक को भी स्टीम से चला सकते हैं। लेकिन इस कहानी में ट्विस्ट तब आया जब रेने ने कुछ एक्सपेरिमेंट करने के बाद इस इंजन को स्टीम इंजन की बजाय एक एयर इंजन में कन्वर्ट कर दिया, जो अपने आसपास मौजूद हवा को सक करके बाइक को कुछ इस तरीके से आगे पुश कर देता है। अमेजिंग बात यह दोस्तों कि इस तरीके की बाइक में ना ही कोई फ्यूल लगता है और ना ही ये किसी भी प्रकार का कोई भी पॉल्यूशन जनरेट करती है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि रेने अब इसी इंजन को और ज्यादा छोटा बनाने में जुटे हुए हैं। तो अगर ऐसा हो जाता है तो नो डाउट आगे चलकर ये बाइक के सेक्शन में एक नया रेवोल्यूशन जरूर ला देंगे।
Fact number 15.
दोस्तों हमने एप्पल की प्रोडक्ट तो देखे ही हैं और हमें से बहुत से ऐसे लोग भी होंगे जिनको हॉलीवुड मूवीज भी पसंद होगी। I know बहुत से लोग बोलेंगे कि भाई एप्पल के प्रोडक्ट और हॉलीवुड मूवी में क्या कनेक्शन है, या यूं कहूं खलनायक वाला कनेक्शन है।
नहीं समझे? डोंट वरी, मैं हूं ना। दरअसल दोस्तों बहुत ही कम लोगों को यह मालूम होगा, लेकिन एप्पल कभी भी हॉलीवुड मूवी में नेगेटिव रोल प्ले करने वाले कैरेक्टर को अपनी कंपनी के प्रोडक्ट स्क्रीन पर शो करने की परमिशन नहीं देता है। और यह बात सबसे पहली बार साल 2019 में रिलीज हुई नाइव्स आउट मूवी के दौरान इस पूरी दुनिया के सामने आई। दरअसल दोस्तों ये एक सस्पेंस मूवी थी जिसमें सभी कैरेक्टर्स को कातिल दिखाने की कोशिश की गई थी, लेकिन इस मूवी में मौजूद सभी कैरेक्टर्स आईफोन का इस्तेमाल कर रहे थे। लेकिन इस मूवी में रियल कातिल बने क्रिस एवांस को कभी भी स्क्रीन पर आईफोन यूज करते हुए नहीं दिखाया गया। जब बहुत से व्यूअर्स ने इस चीज को नोटिस किया तब जाकर लोगों को यह बात मालूम पड़ी कि एप्पल हॉलीवुड की मूवीज में अपने प्रोडक्ट को शो करने पर भी काफी बड़ी रिस्ट्रिक्शंस को रखता है। दरअसल दोस्तों एप्पल की स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस के दौरान कोई भी कैरेक्टर जो कि मूवी में कोई नेगेटिव या फिर गंदा रोल निभा रहा होता है वो कभी भी स्क्रीन पर आईफोन को यूज करता हुआ नहीं दिखाया जाना चाहिए। क्या एप्पल के इस amazing fact को आप पहले से ही जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 14.
दोस्तों सीरीज में मैंने आपको अलग-अलग देशों के बहुत सारे सीक्रेट्स तो बताई हैं और उसी की तर्ज पर ही दोस्तों आज मैं आपको रशिया का एक और सीक्रेट बताई देता हूं। क्या आपको बताया कि रशिया के बड़े-बड़े मॉल्स, फैक्ट्रीज और मिल्स में भारी-भारी सामानों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए इंसानों का नहीं बल्कि कुछ इस तरीके के फ्लेक्सिबल गुड्स कैरियर रोबोट्स का इस्तेमाल किया जाता है। दरअसल दोस्तों इन रोबोट्स में अभी तक पूरी दुनिया में डेवलप की गई सबसे ज्यादा एडवांस सेल्फ बैलेंसिंग technology का इस्तेमाल किया गया है, जिसके तहत ये रोबोट जंप करके, स्लाइड करके, झुककर और यहां तक कि किसी भी एंगल में टेढ़े होकर भारी से भारी सामानों को उठाकर एक जगह से दूसरी जगह बेहद ही तेज स्पीड और कम खर्च के साथ रख सकते हैं। दरअसल दोस्तों इन रोबोट्स में बेहद ही एडवांस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, हाइड्रोलिक्स और 360 डिग्री कैमरास का इस्तेमाल किया गया है, जिसके तहत जैसे इन रोबोट्स के अंदर गुड्स के पिकअप और डिलीवरी के पॉइंट को डाला जाता है, ये कुछ इस तरीके से जंप करके या फिर किसी भी सिचुएशन में ट्रेवल करते हुए उस सामान को बेहद ही सेफ्टी के साथ डिलीवर कर देते हैं। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि अभी हाल ही में की गई रिसर्च से बात पूरी ही तरीके से साफ हो चुकी है कि इन तरीके के रोबोट्स किसी भी इंसान की अपेक्षा 70% तेज स्पीड और एक्यूरेसी के साथ काम करते हैं। और यही सबसे बड़ा कारण है कि विश्व भर में फैली हुई महामारी के बीच रशिया अब इन तरीके के रोबोट्स का और ज्यादा इस्तेमाल कर रहा है। तो आप ये कह सकते हैं कि इन फ्यूचर हमें कुछ इस तरीके के रोबोट्स हमारे देश में भी देखने को मिल सकते हैं।
Fact number 13.
क्या आपको बताया कि जैसे इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा 59 ऐप्स को बैन किया गया, बहुत से लोगों ने सुकून की सांस ली क्योंकि उस लिस्ट में फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट और पबजी जैसे मोस्ट पॉपुलर ऐप्स और गेम मौजूद नहीं थे। तो वहीं दोस्तों क्या आपको पता है कि इस देश में बहुत से ऐसे लोग भी हैं जो अब चाहकर भी फेसबुक, इंस्टाग्राम और पबजी जैसे मोस्ट पॉपुलर ऐप्स और गेम को नहीं खेल सकते, और वो कोई और नहीं बल्कि भारतीय सैनिक हैं। दरअसल दोस्तों इंडियन आर्मी के द्वारा पारित किए गए नए आदेश के अनुसार सभी इंडियन सोल्जर्स को 89 ऐप्स को तुरंत ही अपने फोन से हटाना होगा। जैसा कि आप अभी इस लिस्ट में देख ही सकते हैं, जहां पर आपको बहुत सी ऐसी पॉपुलर ऐप्स देखने को मिलेंगी जिनके बिना आज हम अपनी जिंदगी को इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। क्या इंडियन आर्मी का यह फैसला सही है गलत, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।
Fact number 12.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि विंटर सीजन की स्टार्ट होते ही बहुत से ठंडे ठंडे इलाकों में झील और तालाब का पानी जमने लगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि इस पूरे ही प्रोसेस में वो पानी जब जमता है तो वो बेहद ही यूनिक सी साउंड को प्रोड्यूस करता है, जिसको सिंगिंग आइस की मैजिकल साउंड के नाम से भी जाना जाता है। लेकिन दोस्तों, इस साउंड के संग सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि यह साउंड बेहद ही धीमी आवाज में प्रोड्यूस होती है, जिसको एकदम एकांत में उस बर्फ के काफी ज्यादा नजदीक जाकर ही सुना जा सकता है। और यही सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से इस साउंड को रेयर साउंड की कैटेगरी में भी डाला गया है। तो आप समझ तो गए ही होंगे कि मैं किस डायरेक्शन में जा रहा हूं। चलिए सुनते हैं उस रेयर साउंड इफेक्ट को।
Fact number 11.
क्या आपको पता है कि विश्व भर में फैली हुई महामारी से लड़ने के लिए दुबई ने एक बेहद ही एडवांस तरीके को इस पूरी ही दुनिया के सामने प्रेजेंट किया है, जहां पर दोस्तों दुबई गवर्नमेंट के द्वारा कुछ इस तरीके के आई हेल्थ पॉट्स को बनाकर तैयार किया गया है। दरअसल दोस्तों ये पूरी दुनिया के सबसे पहले ऐसे हेल्थ पॉट्स हैं जिसके अंदर किसी भी इंसान के पूरे ही शरीर का चेकअप महज 6 से 7 मिनटों के अंदर किया जा सकता है। दुबई गवर्नमेंट का मानना है दोस्तों कि जैसे कोई भी इंसान इन हेल्थ पॉट्स के अंदर खड़ा होता है, इसमें लगे हुए अलग-अलग तरीके के सेंसर्स और डिवाइसेस तुरंत ही उस इंसान के weight, temperature, hydration, eyesight, blood pressure, sugar level और यहां तक कि क्या उस इंसान को इन फ्यूचर कोई छोटी-मोटी प्रॉब्लम हो सकती है, इन सारी चीजों को एनालाइज करके एक रिपोर्ट को बना देते हैं। उससे भी ज्यादा अमेजिंग बात यह दोस्तों कि दुबई गवर्नमेंट का यह मानना है कि वो बहुत ही जल्द इन तरीके के हेल्थ पॉट्स को बड़े-बड़े मार्केट और मॉल्स में इंस्टॉल करेंगे, जहां पर हर एक सिटीजन को free of cost health checkup दिया जाएगा। तो नो डाउट दुबई गवर्नमेंट का यह फैसला अपने आप में लाजवाब जरूर है।
Fact number 10.
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि जब भी डॉग अपने मालिक को या किसी भी ऐसे इंसान को देखता है जिससे वो काफी ज्यादा अटैच होता है, तो वो उसको देखते ही तुरंत ही प्यार करने के लिए दौड़ पड़ता है, जिसको हम एनिमल लव के नाम से भी जानते हैं, जो अपने आप में ठीक भी है। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर उस सिचुएशन में डॉग के साथ ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से वो आपको देखते ही आपको प्यार करने के लिए उमड़ पड़ता है? दरअसल दोस्तों सिचुएशन में डॉग के ब्रेन में ऑक्सीटोसिन नाम का एक केमिकल रिलीज होता है, जिसकी वजह से उसका दिमाग शांत हो जाता है और उसके दिमाग में प्यार और केयर वाली भावना पैदा होने लगती है। इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि जैसे हम भी किसी ऐसे इंसान को देखते हैं जिससे हम काफी ज्यादा प्यार करते हैं, तो सिचुएशन में हमारे ब्रेन में भी वो केमिकल रिलीज होता है। फर्क सिर्फ इतना होता है दोस्तों कि इंसानी ब्रेन में वो केमिकल एक लिमिटेड अमाउंट में रिलीज होता है, तो वहीं डॉग्स के केस में वो केमिकल बहुत बड़ी मात्रा में डॉग्स के ब्रेन में रिलीज होता है। और यही सबसे बड़ा कारण है जिसकी वजह से डॉग आपको देखकर तुरंत ही आपसे प्यार करने के लिए आपके पास आ जाता है।
Fact number 9.
दोस्तों आपने इस दुनिया में बहुत से कलरफुल स्विमिंग शॉर्ट्स तो जरूर देखे होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि इस दुनिया में बेहद ही unique colour changing swimming shorts भी अवेलेबल हैं। दरअसल दोस्तों, इन अमेजिंग शॉर्ट्स को साल 2018 में नीदरलैंड की सीजन्स नाम की कंपनी के द्वारा बनाकर तैयार किया गया है। और आप भी जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि इन शॉर्ट्स को कुछ इस तरीके के फैब्रिक का इस्तेमाल करते हुए बनाया गया है कि जिसके थ्रू ये ज्यादा हाई टेम्परेचर होने या फिर भीगने की सिचुएशन में कुछ इस तरीके से बेहद ही यूनिक और खूबसूरत तरीके से अपने कलर को चेंज कर देते हैं। कॉस्ट की बात की जाए दोस्तों तो सिर्फ एक शॉर्ट की कॉस्ट इंडियन करेंसी के हिसाब से लगभग पांच हजार रुपए के आसपास है। तो आप ये कह सकते हैं कि इन शॉर्ट्स को खरीदने के बाद लोग ऑफिशियली गिरगिट की तरह अपने रंग को बदल सकते हैं।
Fact number 8.
क्या आपको पता है कि हैरी पॉटर मूवी में बनाए गए वोल्डेमॉर्ट कैरेक्टर को अलग-अलग मूवीज में छह अलग-अलग लोगों के द्वारा निभाया गया? और आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको ये बात ऑलरेडी पता होगी क्योंकि ये काफी कॉमन fact है। लेकिन आज बात इनके कैरेक्टर की नहीं बल्कि इनकी खूबसूरती की करते हैं। जैसे कि हम सभी जानते हैं कि इस कैरेक्टर को मूवी में अजीब सा दिखाने के लिए इस कैरेक्टर का कुछ इस तरीके से मेक ओवर किया गया था। लेकिन क्या आपको पता है कि फिल्म मेकर इस कैरेक्टर को कभी भी ऐसा दिखाना ही नहीं चाहते थे। दरअसल दोस्तों, फिल्म मेकर वोल्डेमॉर्ट के कैरेक्टर को कुछ इस तरीके का बेहद ही अजीब कैरेक्टर दिखाना चाहते थे, बट अनफॉर्चुनेटली इस डिजाइन को लास्ट मोमेंट पर कैंसिल करना पड़ा क्योंकि दोस्तों इस तरीके के मेकओवर में काफी ज्यादा समय लगता था और फिल्म मेकर्स के पास इतना समय नहीं था कि वो हर दिन घंटों सिर्फ इस कैरेक्टर के मेकओवर पर ही लगा दें। एंड फाइनली इसी के बाद से ही हम और आपने फिल्म में इस कैरेक्टर को कुछ इस तरीके का देखा था।
Fact number 7.
क्या आपको पता है कि किसी भी बिल्डिंग पर सिर्फ थ्री डी मैपिंग technology का यूज करते हुए अलग-अलग एंगल से लाइट डालकर उस बिल्डिंग को कुछ इस तरीके का बनाया जा सकता है कि जिसको देखकर अच्छे-अच्छे लोगों का दिमाग चकरा जाए। I know ये सुनने में अजीब जरूर है लेकिन ये सच है। दोस्तों अभी आपकी स्क्रीन पर आपको जो video क्लिप दिख रही है उसको टेक्सास में शूट किया गया था, जहां पर आप साफ तौर पर यह देख सकते हैं कि एक बिल्डिंग के ऊपर थ्री डी मैपिंग technology का यूज करते हुए कुछ इस तरीके की लाइट्स को प्रोजेक्ट किया गया है, जिसकी वजह से यह बिल्डिंग बेहद ही यूनिक और खूबसूरत तरीके से अपने आप को रिप्रेजेंट करती है। दरअसल दोस्तों ऐसा सिर्फ यूएस गवर्नमेंट के द्वारा टूरिज्म को टेक्सास सिटी की ओर आकर्षित करने के लिए किया जाता है। एंड ऑनेस्टली ये technology अपने आप में काफी ज्यादा इंप्रेसिव और अमेजिंग जरूर है।
Fact number 6.
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हम मैथ्स में प्लस और माइनस सिंबल्स को काफी ज्यादा बार यूज करते हैं, तो वही देखा जाए दोस्तों तो ये मैथ्स के काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट सिंबल्स भी माने जाते हैं। तो वही दोस्तों अगर मैं आपसे पूछूं कि इन सिंबल्स को कब और किसके द्वारा सबसे पहली बार इन्वेंट किया गया था, तो क्या आपके पास उसका जवाब होगा? दरअसल दोस्तों मैथ्स के सिंबल को सबसे पहली बार साल 1557 में एक गणितज्ञ रॉबर्ट रिकॉर्ड्स के द्वारा इन्वेंट किया गया था। सिर्फ इतना ही नहीं दोस्तों, बल्कि ये वही गणितज्ञ थे जिन्होंने साल 1557 में ब्रिटेन के लोगों के सामने सबसे पहले is equals to के सिंबल को भी रखा था।
एंड I know बहुत से लोगों के दिमाग में इस fact को सुनने के बाद ये प्रश्न जरूर आया होगा कि भाई फिर 1557 से पहले, यानी कि इन सिंबल्स के इन्वेंशन से पहले मैथमेटिक्स में क्या यूज किया जाता था। दरअसल दोस्तों उस सिचुएशन में मैथ्स में प्लस को इस तरीके से इंग्लिश लैंग्वेज में लिखा जाता था, तो वहीं माइनस को कुछ इस तरीके से लिखा जाता था। सो फाइनली अब आप इन सिंबल्स की हिस्ट्री को भी जानते हैं।
Fact number 5,
जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हर कंट्री में समय-समय पर नए-नए ट्रेंड्स फेमस होते रहते हैं, जैसे कि आपको आइस बकेट चैलेंज याद ही होगा, जिसमें विंटर सीजन में बर्फ से भरी हुई एक पूरी ही बाल्टी को किसी भी इंसान के ऊपर लुढ़का दिया जाता था। तो वहीं दोस्तों क्या आपको बताया कि साल 2012 में अमेरिका और स्पेन में फॉलिंग बुक स्कल्पचर का ट्रेंड भी काफी ज्यादा फेमस हुआ था। दरअसल दोस्तों इस ट्रेंड में खिड़की के बाहर जमीन पर कुछ इस तरीके की 500 से 1000 बुक्स को एक दूसरे के साथ चिपकाकर एक ऐसी पोजीशन में लगाया जाता था कि दूर से देखने पर यह लगता था कि मानो उस विंडो से किताबों को बहुत बड़ी मात्रा में फेंका जा रहा हो। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि शुरुआती ट्रेंड्स में से एक ट्रेंड था जो एक से ज्यादा कंट्री में फेमस हुआ था, बट अनफॉर्चुनेटली साल 2012 में लोग सोशल मीडिया पर इतने एक्टिव नहीं थे, इसीलिए हमें इंडिया में इस ट्रेंड के बारे में पता चला ही नहीं। क्या इस fact से पहले आप इस ट्रेंड के बारे में जानते थे? कमेंट करके जरूर बताइएगा।
Fact number 4,
क्या आपको पता है कि इस दुनिया में एक ऐसे शख्स भी थे जिनको किसी कॉफिन में नहीं बल्कि उनकी फेवरेट कार में बिठाकर दफनाया गया था? जी हां, आपने बिल्कुल सही सुना है, एक इंसान को एक कार में बिठाकर दफनाया गया था। दरअसल दोस्तों इनका नाम शेख डी पिस्तो था, जो कि साउथ अफ्रीका में एक पॉलिटिशियन थे, जिन्होंने 72 साल की उम्र में अपनी favourite vintage car Mercedes E500 को परचेस किया था। और इसी कार को परचेस करने के बाद उन्होंने अपनी फैमिली के सामने इच्छा जाहिर की थी कि जब भी उनका देहांत होगा तो उनको किसी भी कॉफिन में नहीं बल्कि उनकी इसी फेवरेट कार में बिठाकर दफना दिया जाए। आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि ये पूरी दुनिया की सबसे ज्यादा अजीबोगरीब घटनाओं में से एक घटना है जहां पर किसी भी इंसान को एक कार में बैठाकर दफनाया गया था।
Fact number 3,
क्या आपको पता है कि इनिशियल स्टेज पर जब भी कोई अपराधी किसी भी गाड़ी को लेकर भागता था तो पुलिस उसका पीछा करके बेहद ही मुश्किल तरीके से उसको पकड़ती थी। और इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए कुछ सालों पहले यूएसए की एक कंपनी के द्वारा कुछ इस तरीके के रोड स्पाइक स्ट्रिप्स को बनाकर तैयार किया गया था। लेकिन दोस्तों इनके संग सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह थी कि इन्हें मैनुअली और बहुत ही कम समय में तुरंत ही खोलकर रोड पर बिछाना पड़ता था। And most of the situations में अपराधी जब तक उस लोकेशन को क्रॉस कर जाया करता था। तो वहीं दोस्तों क्या आपको पता है कि इन सारी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हुए अभी हाल ही में नीदरलैंड्स ने इस पूरी दुनिया की सबसे पहली ऑटोमेटिक स्पाइक स्ट्रिप मैकेनिज्म को बनाकर तैयार किया है। दरअसल दोस्तों इन स्पाइक्स में बेहद ही एडवांस कैमरास और हीट डिटेक्टिंग technology को यूज किया जाता है, जिसके थ्रू जैसे आप इसके सिस्टम में अपराधी की गाड़ी के नंबर को फीड करते हैं, ये ऑटोमेटिक ही रोड पर चलती हुई गाड़ियों की नंबर प्लेट को स्कैन करके अपराधी की गाड़ी के आगे कुछ इस तरीके से अपने आप ही खुलकर बिछ जाता है। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि इमरजेंसी सिचुएशंस में ये हीट डिटेक्टिंग technology का यूज करते हुए ये अपने आप ही अपने पास आती हुई गाड़ी के इंजन की हीट को डिटेक्ट करते हुए एक्सपेंड हो जाता है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप इसको एक रिमोट कंट्रोल की सहायता से भी ऑपरेट कर सकते हैं। तो ये technology अपने आप में अमेजिंग जरूर है।
Fact number 2.
दोस्तों, ये वाला fact करंट अफेयर की टच पर है। क्या आपको पता है कि पूरे विश्व में फैली हुई महामारी के चलते हुए मुंबई में रहने वाले एक ऑटो ड्राइवर ने अपने एक रिक्शे में कुछ इस तरीके से सैनिटाइजर, वॉश बेसिन और डस्टबिन को इंस्टॉल किया है। दरअसल दोस्तों, एक छोटा इनिशिएटिव है जिसकी वजह से लोगों को अवेयर करने की कोशिश की जा रही है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि जैसे ये video clip social media पर वायरल हुई, भारत की बहुत सी नामी हस्तियों के द्वारा इस ऑटो रिक्शा वाले की इस छोटी सी इनिशिएटिव की काफी ज्यादा तारीफ भी की जा रही है। क्या ये पहल सही है या गलत, आप अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।
Fact number 1.
क्या हम हवा को देख सकते हैं? जैसे कि हम सभी जानते हैं कि हम सिर्फ हवा को महसूस कर सकते हैं, हम कभी भी नेकेड आई से हवा को नहीं देख सकते। लेकिन दोस्तों, जहां पर भी ह्यूमन लिमिटेशन खत्म होती है वहीं पर ही काम आती है science. जी हां दोस्तों, क्योंकि science में एक ऐसा मेथड मौजूद है जिसकी वजह से हम हवा को देख सकते हैं और उस मेथड का नाम है शिली एरन इफेक्ट। दरअसल दोस्तों, ये एक फ्लो विजुअलाइजेशन मेथड है जिसमें किसी भी चीज के फ्लो को लिक्विड की सहायता से देखा जा सकता है। दरअसल दोस्तों, इस मेथड में जब भी हाई बीम लाइट को किसी भी फ्लूइड के अंदर से निकाला जाता है तो उस फ्लूइड में मौजूद गैस या एयर के पार्टिकल से टकराकर वो फैल जाती है और यही फैली हुई लाइट जब बीम के सामने लगी हुई स्क्रीन पर टकराती है तो ये हवा के मूवमेंट को स्क्रीन पर कुछ इस तरीके से दिखाने लगती है, जिसे हाई डेफिनेशन कैमरे से रिकॉर्ड भी किया जा सकता है। तो आप ये कह सकते हैं कि अभी-अभी आपने जो इस स्क्रीन के ऊपर मूवमेंट्स को देखा है वो कुछ और नहीं बल्कि हवा है। और आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों कि अभी तक यही इफेक्ट हवा को देखने के लिए सबसे ज्यादा सटीक माना जाता है। सो फाइनली आज आपने हवा को भी देखा है। I hope दोस्तों आज की video आपको नॉलेजेबल लगी होगी। अगर आपको ये video पसंद आई तो इस video को दिल खोल के लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। आप चाहें तो मुझे INSTAGRAM पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहां भी मैं डेली डेली facts और बैक स्टेज मोमेंट की वीडियोस को अपलोड करता रहता हूं। उसका लिंक आपको स्क्रीन पर या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एक और फ्रेश कमाल video में आप सभी से दोबारा मुलाकात होगी दोस्तों। Jai Hind.